मैं परभारी बना गया हूं मेरी घोषना हुई है यहाँ पर फोधर से इसकी घोषना कर दो अब यह परत्यासी है और यह तो मैं यहां पे आफ जो है समाज को खटा कर रहा हूं। कि चुनाव लड़ाया जाएगा। अब हम उसी परक्रिया से छेतर में गूमेंगे लेकिन इसके साथ हम एक और बलाएंगे जब चुनाव की घोसना से पहले चुनाव आयोग अपनी गोशना करेगा उसमाज के लोग लेंगे समाज ने मुझे जुम्यदारी दिया निर्दे लड़ने की तो मैं उसको जोली फैला करके सुर्कार करता हूं और लगातार जिस तरगे से मिटिंग जारी थी वो मिटिंगे चलती रहेंगी उसके बीच मैं समाज जो भी निर् लेकिन कुछ दलालों ने बहेंघ यी को गुम्रा किया कि बहेंगी रवी ग। अपके पास पैसे नहीं है वह चुनाव नहीं लड़ सकते दूसरी चीज के बहेंज जी उनपे मुगदमे हैं लेकिन जो मुने मैंने महसूस करा कि दलालों को पैसे ठगने का बहाना चाहिए मेरा कार है मेरे संग्धन का नाम पूछा और मेरे से पूछे कितने मुगदमे मैंने उनको बता दिये मेरे दो मुगदमे हैं जो अभी वर्तमान में हैं और यह समाज के ओपर हैं उनका ठीक है आपका टिकेट फाइनलर आप तैयार किजिए मेरी घोसना भी हो गई कारेकरम चल कोई ऐसी आदमी आता जिसके समाज वह नहीं होती हैं अब को तैक नुकर ठीक हमने महापंचायत करें वह पिंद्दम थे माउने वाली रात चमें रोड़ी लेकिन जब चुनाव से पहले एक माँ पंचात और होगी जिसमें आवहान किया जाएगा कि रभी गुतम चुनाव लड़ रहे हैं जो आज घुसना हो चुकी है रासिंग जी है जेपी भाई है देशराज भाई है बावु जी है यहां के कम से कम से कम सो दो सो पुराने पैसे रही सब कुछ है तो देश से कांगरें सiना जाती है अगर पैसा जो इस बस्वा का परतियासी होगा मैं उमीद करता हूँ वो मेरे परिवार से हो तो मन्तन चिंदन होते हैं अगर वो मेरे परिवार मेरे समास से ना हुआ तो जितनी संक्या यहां पर आई है अगर वो इसकी आदिसंग्या भी खटा कर ले अपने घोशना पत्र में अपनी तुन लीजिए पार्टी का कारेकरता नराज है पार्टी के पददकारी नराज है यह जो घपले बाजी है यह तो मैंने अब देखी कि जब क्यों से पहले मैं समासिवा कर रहा था पार्टी के बेखे गए मुझे नहीं पता बहें जी पास क्या जाता क्या नहीं जाता कोई जिलात द्रक्स ऐसा नहीं बचाओगा जिसने अपनी जेब गरम ना की हो कोई और यह नाम का है समसुदिन राइन ये तो लोग बताते हैं कि जब ये आया था तो परी चोक पे एक सूट केश था आज इसके पास कम से कम से कम एक हजार प्लस क्रोड किसम पत्ती है हम लगातार चुनाओ हारते चले गए दो हजार बारे के बाद इसकी हाँ एंट्री हुई और ये लगातार पैसे वाला बंतर ला गया तो बहेंजी आपको सोचना पड़ेगा ये जो राडो की घड़ी पैड़ते हैं 10 ला कि आती है जाएं जी बहेंज जी बहेंजी करते हैं इनके कोई फैक्टरी नहीं है परचार तो लगंतर जा रही है कि देन तो है कि नहीं कोई भी काम करें पैसा तो लगता ही है विए पैसे क्या होता है जो भी है वो सब समाज का पैसा है अब तीस से 35 रुपे लेकर गोसना से लेकर हम लोग छेजज़ते हैं ब्हाएं खर्च कर्च है लेकिन पार्टी अर्टी में तो सूचें पार्टी आप सरकार में आए, मानने वर कासी राम साब का 9 अक्टूबर 2006 को निधन हुआ मैं समझता हूँ कि साथ में सरकार बन गई, त्योंकि चुनाओ हो गई उसके बाद लेकिन ऐसा क्या निदना है कि बार के बाद हम लगाता है, हारते जा रहें, हारते जारें, बार बार राएण को यहां क्यों लगाया जाता है? मुनकाद क्यों लगा जाता है हमारे अपने परिवार के लोग जिन्हों ने पाटियों खड़ा किया कभी उनको पच्मी बंगाल कभी उत्राखंड कभी जम्मू कस्मीर कभी 36 गड़ कभी असम पसम लगा जे जाता है क्या ये राइन की जम्मेदारी नहीं है क्या ये मुनकाद की जम्मेदारी नहीं है कि उनको क्यों लगा जाता है वहाँ पर मैं गया हूँ अपने मुस्लिम समाज के लोगों पर मुझे आज इस विधान सवा की गली कली याद है मुझे चंडी कली याद है मुझे पंजाब के लिए याद है मैं अपना घर परिवार अपने समाच को त्याक करके समाच को खड़ा करने काम करता हूँ पहले मैं राइन की बात बुदा दूँ आपको मैं कया हूँ अभी केला भट्टा मिर्जापुरू बैटने उन्होंने का रहे भाई अगर राइन यहाँ चार आदमी खड़े कर दे नाम ले करके मुनकाद यहाँ सो आदमी खड़े कर दे ऐसा क्यों उनको बार बार यहाँ लगाया जाता है क्यों गुम्रा किया जाता है आप एक बार गुम्रा होंगे दो बार होंगे तो बेंजी कुछ ठोस निनन लीजिए आपने अकास भाई को जम्म्यदारी दिया है को कई साल से आपने आकास को जम्म्मेदारी दिया है जब आकास भाई के लिए पुछ 성वराज बचेगा यह नहीं नहीं मैं दलालों सब्सक्राइब मैं कर रहा हूं समराज है यह लोग तंतर है जब कुछ बचे कर यह तो आप क्या गरोगे और रही बात आपने का कि मेरी मुलाकात हुई है बैंजी ने मुझे कहा है कभी आपका टिकट कडिया है और आप चुनाव नहीं लड़ेंगे खुद मना किया है आपसे मैं कहतो रहा चार दिन से मुकदमे के मेरे से बात कर रहे है अब बैंजी दुबार रिपोर्टिंग ले लेंगी अगर समाज में वावाज जाएगी तो मैं तो वहां पोचा मुझे वहां दो तीन या चार्ज मिनट मिली बैंजी ने कहा कि आप मुकदमे हैं और आप जो है कौन से मुकद समाज के लिए समाज के लिए समाज समाज के लिए समाज से बड़ी कोई बात नहीं और रही बात मेरे यहां के समाज के लोगों ने कहा मैं डेली सुबह निकलता हूँ 5-6 बजे के रविभाय दलालों चक्कर मताना तो ऐसे दलालों से मैं जुका नहीं टिकट कुर्बान हुआ कोई बात नहीं समाज से बड़ा कोई संगधन नहीं होता कोई पार्टी नहीं होती अर आज मे कि वा साती खड़े हैं जिनको एक उमीद है यकीन मानिएगा जिस समय ये पार्टी के दलाल जो टिकट करवाने काम करते हैं मेरा ही नहीं अपसे पहले कितने लोगों का जब यह सोते हैं जब मैं काम करता हूं आज इनसे पूछ लिजिए कि एक महने के अंदर इन्होंने समाज कितनी खटनाय कबर करी और मा आपको लिखत में दे सकता हूं कि समाज में कितनी खटनाय कबर करने काम किया 12 दरी में मेरे वालिंग समाज के लोगों को मार दिया गाड़ी से उनके लिए मैं रोड़ पजाकर लड़ा ख्रोसिरीग पब्लिक में आठ दिन से एक लड़के की हत्या हो जोगी तो उसको एक्षिट बताया गया उसका 302 में मुगदमा दर्श कराया उसी के बाद विजनगर थाने में बस्पा के हमारे पार्टी के बस्पा के सेक्टर अद्यस को धंकी दिके जान से मानने के लिए कोई नहीं पहुचा मैं पहु हुआ हुँ समाज का एक बेटा हुँ जब तक मेरी सास में सास है लगातार संगर्श जाई रहेगा